अस्सलाम वालेकुम जी। ये मैं आपको रिव्यू देने लगी हूँ जो प्रोडक्ट्स मेरे पास हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं हेयर्स के हवाले से आपको सारी चीज़ें शो करूँगी। मेरे पास ये शैम्पू है, सनसिल्क, पिंक, ग्रीन, ब्लैक और इसमें स्किन भी आपको मिल जाएगा, अभी अवेलेबल नहीं है। डव है, हेड एंड शोल्डर्स हैं, पेंटीन के कंडीशनर्स हैं, ये देखें, एक ये वाला है। फिर लॉरियल एलवाइव क्रीम है, ये प्रोटीन ट्रीटमेंट के लिए होती है, ठीक है। ये बहुत ज़बरदस्त क्रीम है, इसकी प्राइस फोर हंड्रेड रुपीज़ है, लेकिन आप नेट पे खोल के इसको देखेंगे तो ये काफ़ी एक्सपेंसिव है। ये आपको wholesale price में फोर हंड्रेड रुपीज़ की मिल रही है। इसका यूज़ ये है कि इसको आप तीन से चार तरह से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट वे है कि आप आफ्टर बाथ या सॉरी ड्यूरिंग बाथ इसको यूज़ करें। इसको आप बिफ़ोर बाथ भी ले सकते हैं, ड्यूरिंग बाथ भी ले सकते हैं, आफ्टर भी ले सकते हैं और बिफ़ोर भी ले सकते हैं, ठीक है। स्ट्रेटनर से पहले, ब्लो ड्राई से पहले लगा लें या आप इसको ड्राई बालों में लगा लें, लेकिन सबसे बेस्ट रिज़ल्ट इसका जो आता है ना वो आपका आएगा ड्यूरिंग बाथ। जब आप बाथ ले रहे होंगे शैम्पू के बाद इसको करें और उसके बाद उसको जस्ट पानी से वॉश कर दें, ठीक है। इसकी प्राइस फोर हंड्रेड रुपीज़ है और ये प्रोटीन ट्रीटमेंट है, ये बहुत ज़बरदस्त क्रीम है। फिर ये पेंटीन का कंडीशनर है, ये भी फोर हंड्रेड रुपीज़ का है। और ये जितने आपने शैम्पू बड़े सेवन हंड्रेड एम एल में देखे हैं, ये सब फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। फिर उसके बाद एक स्वाव का कंडीशनर है, ये बड़ी बॉटल है, ठीक है। ये भी आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा, फाइव हंड्रेड एम एल बॉटल है ये, और ये मलेशियन है, कमाल इसका भी इफ़ेक्ट है, बहुत अच्छा कंडीशनर है ये। फिर उसके बाद मेरे पास ये पियर्स के ओरिजिनल इंडियन सोप्स हैं, इसका ये पैक ऑफ थ्री है, ठीक है। इसमें थ्री बार्स होती हैं और इसकी प्राइस फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। मार्केट में आपको एक पर पीस जो है वो थ्री थ्री हंड्रेड या थ्री फिफ्टी का मिलता है, लेकिन ये पैक ऑफ थ्री है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। फिर इसी तरह से ये शावर जेल है, ये हैंड और बॉडी दोनों के लिए यूज़ होती हैं, ठीक है। ये इको इसका ब्रांड है, ठीक है। ये रीफिलर्स भी हैं, आप इसको बॉटल में रिफ़िल भी कर सकते हैं और इसको हैंड और बॉडी दोनों तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें ये दो हैं मेरे पास अवेलेबल इस वक्त। ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसकी प्राइस है और फाइव हंड्रेड एम एल है। फिर उसके बाद हेयर्स में मेरे पास ये लॉरियल के मैजिक कलर्स हैं, ये जस्ट है, इसमें ये दो हैं मेरे पास अवेलेबल इस वक्त। ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसकी प्राइस है और फाइव हंड्रेड एम एल है। फिर उसके बाद हेयर्स में मेरे पास ये लॉरियल के मैजिक कलर्स हैं, ये जस्ट वन टाइम यूज़ के लिए होते हैं, ये ओरिजिनल है, ओरिजिनल USA की है। इससे आपके बाल स्ट्रेट किए हों, ब्लो ड्राई किए हों, आप किसी भी मतलब प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले कर मतलब पहले वो आप बाल स्ट्रेट कर लें, उसके बाद आप इसको करें, आपके बालों में फ्रिज नहीं आएगा, आपके बाल वेवी नहीं होंगे, ये गारंटी है, ठीक है। इसकी price six hundred rupees है। ये ओरिजिनल USA के हैं। फिर लॉरियल के ये शैम्पू कलर्स हैं, जैसे आप पार्लर जाके कलर करवाते हैं, ये वो वाले कलर हैं जिनको आप इजीली घर पर ख़ुद कर सकते हैं। इसमें मेरे पास फाइव नंबर, सेवन और टू ये अवेलेबल है। इसमें ये पंप वाला जो है, इसको जब आप यूज़ करते हैं, कलर डेवलपर के अंदर कलर डालते हैं, उसके बाद आप ये पंप लगाते हैं, ठीक है। पंप के साथ आप शेक करते हैं तो ये फॉर्म निकलता है जैसे शैम्पू होता है। उसके बाद आप इसको अप्लाई करते हैं सर के ऊपर, स्कैल्प से शुरू करते हैं, फिर बैक स्कैल्प पे और फिर लेंथ में आप आते हैं, ठीक है। ये कम से कम लाहौर में तो कहीं अवेलेबल नहीं है। ये वाली जो चीज़ है ये लाहौर में कहीं अवेलेबल नहीं है। ये मेरे पास इस वक्त खुला हुआ कोई पैक नहीं है, नहीं तो मैं आपको ज़रूर शो करती। मैंने ख़ुद भी अपने ये स्ट्रीक हेयर्स हों, प्लेन हेयर्स हों, ग्रे हेयर्स हों, कोई से भी हेयर हों, ये इसका कलर बहुत ज़बरदस्त आता है। और तीन से चार महीने जैसे स्ट्रीक कलर होते हैं ना, ये उस तरह के कलर्स हैं, ये कलर नहीं निकलता। ये लॉन्ग लास्टिंग स्टे है। इसमें डेवलपर होता है, कलर होता है, फिर उसके बाद एक बाम है, ठीक है। इसमें क्रीमी बाम होती है। ये देखें, ये इस तरह से फॉर्म निकलता है और बालों पे होता है। ये मूज़ है एक्चुअली, ठीक है, मूज़ क्रीम निकलती है। और इसमें फिर बाम होती है, उसमें भी तीन तरह की चीज़ें मिक्स हैं। उसमें प्रोटीन ट्रीटमेंट होता है, कलर स्टे क्रीम है और कंडीशनर होता है। तीन तरह से उसको चीज़ों को पैक किया गया है एक ही बॉटल के अंदर, ठीक है। और इसकी price fifteen hundred rupees each colour है। ये मेड इन बेल्जियम है, ओरिजिनल बेल्जियम के हैं ये। तीन कलर अवेलेबल है इसमें, ब्लैक, डार्क ब्राउन और light brown, five, seven and two, ठीक है। ये मेरे पास सारी हेयर की थी। फाइव हंड्रेड में सेवन हंड्रेड एम एल बॉटल मिल जाएगी। सुआव कंडीशनर आपको फोर हंड्रेड का मिल जाएगा, फोर हंड्रेड का पेंटीन, फोर हंड्रेड की ही एलवाइव क्रीम है। सिक्स हंड्रेड में लॉरियल मैजिक है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ में पैक ऑफ थ्री पेयर्स है, ओरिजिनल इंडियन है। और फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको ये हैंड एंड बॉडी वॉशर मिल जाएंगे, ठीक है। शावर जेल जिसको बोलते हैं, इसके अंदर होता है और ये बहुत ज़बरदस्त है स्किन के लिए। फिर ये maybelline की ही सुपर स्टे है। ट्वेंटी फोर आवर्स अगर इसके ऊपर लिखा है ना तो ये एक्चुअल ट्वेंटी फोर आवर्स आपको स्टे रहती है। ये आपके मेकअप फटता नहीं है, बेस ख़राब नहीं होती और ये ओरिजिनल USA बेस्ड है, ठीक है। ये सिंपल या चाइनीज़ में नहीं है। चाइनीज़ में मैंने अभी आपको दिखाती हूँ, एक सैंपल के तौर पे रखी हुई है। और मेरे पास maybelline में जितनी भी पड़ी होंगी वो सब फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिल जाएंगी, ठीक है। ये wholesale price में मैं आपको बता रही हूँ। ये देखें, अब फिटमी की ये चाइना वाली मैंने लेके रखी हुई है, अगर मेरा कैमरा सही दिखाए, एक ये वन ट्वेंटी नंबर है, ठीक है, और ये वन ट्वेंटी शेड है। इन दोनों के शेड में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और इन दोनों की मतलब टेक्सचर में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। ये ये वाली जो होती है, ये लिक्विड बेस है, ठीक है, ये इतना मतलब क्रीमी टेक्सचर इसका नहीं होता, लेकिन जो ये चाइना वाली है, ये क्रीमी क्रीमी सी अंदर से निकलती है और ये मतलब आप लगा लो तो आपके स्किन पे फील होता है कि आपने कोई अच्छी खासी चीज़ थोपी हुई है। मतलब आपके ऊपर ऊपर रहती है, आपके पोर्स के अंदर नहीं जाती, ये इमर्ज नहीं होती ये चीज़ ना। इसका मैं थोड़ा सा आपको करके दिखाती हूँ डेमो भी दोनों चीज़ों का। आप ये देखें, ठीक है, ये कैसे क्रीमी सा है और दूसरी वाली भी मैं आपको निकाल के same number same shade one twenty, ठीक है, ये मैं करके आपको दिखा रही हूँ। ये मैंने सैंपल रखा हुआ था एक, ये देखें कलर में ही देख लें डिफरेंस कितना ज़्यादा है, नेचुरल का ओरिजिनल का। ये बस इतनी ही बहुत होती है, इससे ज़्यादा की इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। इसकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी है, कवरेज बहुत ज़्यादा है। ये देखिए अब मैं इसकी ब्लेंडिंग करती हूँ, ये चाइना वाली है, ठीक है। ये देखिए इसको मुझे कितना ब्लेंड करना पड़ता है, लेकिन फिर भी ये आपकी स्किन के ऊपर नज़र आती है कि आपने बेस लगाई है। ये चाइना की है और ये ओरिजिनल USA वाली है। तो इसकी ब्लेंडिंग आप देख लें और ये स्किन के अंदर बस इससे ज़्यादा इसको ब्लेंडिंग की ज़रूरत भी नहीं है, ये आपके पोर्स के अंदर चली जाती है। देखिए सेम शेड है दोनों, 120 और 120, लेकिन मैं इस वक्त येलो लाइट में बैठी हूँ, ज़मीन आसमान का फ़र्क है दोनों तरफ से। ये वाली बिल्कुल मेरे पोर्स में चली गई है और ये देखें बिल्कुल ऐसे जैसे ऊपर दिखाई दे रही है कि मैंने कुछ लगाया हुआ है। इसकी कवरेज देखें और इसकी कवरेज देखें, ये मेरे पूरे हाथ पे फैल गई है इतना सा ड्रॉप। और ये देखें इसमें मेरे पास बॉटल में ये लुक देना चाहे ना अपने आप को, मतलब हाईली कवरेज के लिए ये वो फाउंडेशन है। इसका इतना खूबसूरत कवरेज आती है, मॉडल लुक जिसको चाहिए हो, जो मॉडल लुक के लिए तैयार होते हैं लोग, उनके लिए ये वाली है। हाई कवरेज में होती है ये और इंतहाई खूबसूरत स्मूथ बेस बनती है इससे, ठीक है। इसकी प्राइस भी Gosh की एटीन हंड्रेड रुपीज़ है। और ये देखें सब ये सील्ड पैक है, सारों की सील लगी हुई है। फिर Huda beauty, original Huda beauty की एक ही मेरे पास लास्ट पीस बचा है, बाकी ये इसकी पैक है और ये लास्ट पीस बचा है, ठीक है। ये भी आपको सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगी। इसका शेड मैं देख रही हूँ, आ, इसका शेड अभी मुझे मिल नहीं रहा। जिसको चाहिए वो फिर मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लें। ठीक है, ये सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ की मिल जाएगी आपको। इसी तरह से एल सी की है। एल सी की भी सील हुई हुई है। ये देखिए, सील हुई हुई है, फिर मुझे नीचे से खोल कर दिखाना पड़ेगा आपको। मैं आपको एक खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये एल सी की है। ये बीबी क्रीम है। कमाल खूबसूरत बेस, ज़बरदस्त बेसेस होती हैं, ठीक है। ये एफ़ ज़ीरो ज़ीरो टू इसका नंबर है और ये आपको टू थाउज़ेंड रुपीज़ की मिलेगी एल सी की। एल सी की बहुत ज़बरदस्त और बहुत एक्सपेंसिव होती हैं, ठीक है। ये भी ज़ीरो टू शेड ही है, सेम। फिर ये मेली की है मेरे पास एक, मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। करो करो करो। ये सिल्क लिक्विड फाउंडेशन है, ठीक है, जिस ये ऑयल फ्री होती है, जिनकी स्किन मतलब ऑयली होती है ना, जो लोग कहते हैं हम बेस लगाते हैं और हमारी बेस फट जाती है, ऑयल आ जाता है, ये बेसिकली उनके लिए होती है, ठीक है। ये इसका शेड है ज़ीरो थ्री और एक मेरे पास पड़ा हुआ है ज़ीरो वन, ठीक है, ज़ीरो थ्री और ज़ीरो वन डार्कर टोन्स में है, मतलब जो हमारी एशियन की टोन्स होती हैं ये वही टोन्स हैं बेसिकली ज़्यादातर ना, मैं लाती ही वही हूँ जो हमारे एशियंस को चले। ये वाली भी टू थाउज़ेंड रुपीज़ में है। फिर मेरे पास ये आइकॉनिक के तीन शेड्स पड़े हैं। ये ओरिजिनल आइकॉनिक है, इसकी बहुत कॉपी चाइना वाली मार्केट में आई हुई है। ये जी मेरे पास आइकॉनिक के लिक्विड शिमर्स हैं, ठीक है। आजकल जैसे बेसिस चल रही हैं, आपकी शिमर बेस हो या आपने एज ए हाइलाइटर इसको यूज़ करना हो तो ये आप कर सकते हैं। इसमें मेरे पास तीन, एक रोज़ गोल्ड है, एक उससे लाइट टोन में पिंक में और एक ये गोल्डन टोन में है। ये ओरिजिनल है आइकॉनिक के, आजकल बहुत ज़्यादा कॉपी आ गई है मार्केट में, लेकिन ये मेरे पास ओरिजिनल मेड इन इटली है। ये देखें, अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके, मेड इन इटली ओरिजिनल है ये, ठीक है। और इसकी price eight hundred rupees each है। और ये इसका इतना खूबसूरत टेक्सचर है कि मैंने अभी ये इस हाथ में बेस अप्लाई की हुई थी, मैं उसमें हल्का सा आपको ये करके दिखाती हूँ। या बेस से करने से पहले भी इसको लगा सकते हैं, यानी जो आपको शिमर बेस चाहिए होती है, ये देखिए ये बस आप जब इधर उधर आपका फेस होगा तो इस पर हल्की से आपको शाइन मिलेगी, वरना जो चाइना के हैं वो तो एकदम इतना स्वाच उसका आप लगाएं और वो इतना ज़्यादा शिमर उसमें फैल जाता है कि वो लगता ही नहीं है। ये देखें, ये बिल्कुल स्किन के अंदर ब्लेंड हो जाता है, बहुत खूबसूरत इसका इफ़ेक्ट आता है। फिर उसके बाद मेरे पास ये एज रिवाइंड है, ये भी ओरिजिनल एज रिवाइंड है। इसमें मेरे पास ये बस दो ही शेड्स बाकी बचे हैं, दो ही शेड हैं, नेचुरल फेयर में और एक फेयर में, दो ही शेड्स बाकी बचे हैं, बाकी सारी ये सेल हो गई हैं। फिर मेरे पास ये प्राइमर्स हैं एट्यूड के और मैक के। ये देखिए, ये मैक ट्वेंटी फोर आवर और एट्यूड गोल्ड में और पिंक में और ब्लैक, ये प्राइमर्स हैं। इसका यूज़ जी इस तरह से है कि आप मेकअप से पहले जिन लोगों को कंप्लेन होती है कि हमारा मेकअप फट जाता है, हमारी बेस फट जाती है, हमारा बेस मेकअप ज़्यादातर स्टे नहीं करता, हमारे फंक्शन के दौरान ही मेकअप ख़राब होना शुरू होता है, उनको मस्ट है कि वो ये प्राइमर यूज़ करें। इस प्राइमर का यूज़ इस तरह से है कि आप मेकअप से पहले इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है, ये आपके पोर्स के अंदर चला जाता है, आपके पोर्स का ऑयल कंट्रोल कर लेता है, यानी कि एक तरह से आपकी स्किन को ये लॉक कर देता है। उसके ऊपर फिर आप अपना बेस लगाएं, जो मर्ज़ी लगाएं, और ट्वेंटी फोर आवर्स तक आपकी बेस हिलेगी नहीं, ठीक है। और अगर किसी की डेड स्किन है या जिसकी स्किन से ऑयल बहुत ज़्यादा आता है, समर में पानी बहुत ज़्यादा आता है, वो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। ये स्किन को कंट्रोल करेगा, पानी को, ऑयल को, हर चीज़ को। और इसकी प्राइस एट हंड्रेड रुपीज़ है। मार्केट में तो इसकी प्राइस है बहुत ज़्यादा है, लेकिन wholesale price में ये आपको एट हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। फिर मेरे पास एसेंस का लाइनर और एसेंस के मस्कारा दोनों मौजूद हैं।